Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप लोग बढ़िया होंगे। आज मैं फिर हाजिर हो गई हूँ आपके लिए बहुत ही यूज़फुल किचन टिप्स लेकर, जो आपके समय और पैसा दोनों बचाए। तो दिवाली आ रही है दोस्तों, और दिवाली दीपकों का त्यौहार है, तो इस पर हमें दीपक भी चाहिए और दीपक के लिए बाती भी चाहिए। मार्केट से जो हम बातियाँ लेकर आते हैं ना, वो कभी-कभी बिल्कुल भी नहीं जलती हैं और अच्छी क्वालिटी की भी नहीं होती हैं। और घर पर ही वही बाती हम बहुत ईजिली सेकंडों में ढेरों बना सकें, तो फिर मार्केट से पैसा खर्च क्यों करना। और ये आज मैं आपको जो टिप बताने वाली हूँ ना, उसे आप अपने घर के बच्चों को भी दे देंगे ना, तो वो भी बहुत ईजिली आपके लिए ढेरों बातियाँ बना देंगे बिना किसी झंझट के। तो मेरी आज पहली टिप है आपके लिए अखंड ज्योति की जो बाती होती है ना, उसके लिए। तो हम कलावे से बनाएंगे, और ये जो सूती कलावा होता है ना, उससे बनाने वाले हैं। और इसके लिए आपको ज़्यादा लंबा कलावा लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इतनी ले लीजिए, करीबन छः से सात इंची का हो और उसका डबल कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पे करीबन सात इंची का लिया है और उसको डबल कर लूँगी, क्योंकि हम जब लंबा ले लेते हैं ना ज़्यादा, तो हमें वो ना बाती इतनी जल्दी जलती थोड़ी ना है, वो नीचे इकट्ठी रहती है, जिसकी वजह से दीपक जलने में और ज़्यादा दिक्कत होती है। तो ज़्यादा लंबी बाती नहीं बनानी चाहिए, बस छः इंची की बाती काफ़ी होती है नौ से दस दिन तक जलने के लिए। तो मैंने यहाँ पे करीबन बारह तेरह इंच के करीब धागा काट लिया है। और अब इस धागे के लिए ना हमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं। अगर आप छोटे-छोटे बच्चे हैं आपके घर में, वो भी इस काम को कर लेंगे। अगर आपके पास कोई है तो, तो आप उसे पकड़वा दीजिए, वरना ये कैंची बहुत भारी होती है, तो बस इसके नीचे इसे हल्का सा दबा दीजिए, क्योंकि हमें इसको इतना ज़ोर से तो खींचना नहीं है जिसके लिए हमें इसे बांधना पड़े। तो बांधेंगे तो फालतू का टाइम ही वेस्ट होगा। और उसके बाद अपनी हथेलियों की मदद से इसमें थोड़े से ऐंठे लगा लीजिए। ज़्यादा ऐंठे लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, पाँच से छः बार आप ऐंठे लगाएंगे ना, उतनी ही काफ़ी होगी। आप देख सकते हैं यहाँ थोड़ा-थोड़ा मतलब इठन सी आती जा रही है। तो इसी तरह से थोड़ा सा और ऐंठ लीजिए इसको, और ये जो इठन आ रही है ना, बस यही चाहिए हमें। अभी थोड़ा कम लग रही है तो एक दो बार और ऐंठ लीजिए और उसके बाद वहाँ से हटा लीजिए। और उसके बाद जो हमारा दूसरा वाला हिस्सा है ना, जो कैंची के नीचे रह गया था, उसमें थोड़े से अंटे और लगा लीजिए दूसरे हाथ की मदद से। बस इतना ही काफ़ी है। अब इन दोनों छोरों को आपस में पकड़ लीजिए और अच्छे से दोनों को खींच लीजिए, और उंगली की मदद से ना बिल्कुल इक्वल खींच के और फिर उसमें उल्टी साइड की तरफ अंटे लगाना शुरू कर दीजिए। बस इतना ही होता है इस बाती को बनाने के लिए। इसमें कोई झंझट नहीं, कोई टाइम नहीं लगता, कोई मेहनत नहीं लगती और ना ही किसी काम में साथ की ज़रूरत है। बस मिनटों में बाती बनकर आपकी तैयार हो गई है। और ये बाती ना नौ से दस दिन आराम से चल जाती है। अभी दिवाली आ रही है तो हमें एक रात के लिए अखंड ज्योति जलानी है, या फिर बहुत से लोग चार छः पाँच रात के लिए जलाते हैं, तो वो मतलब बहुत ईजिली जल जाती है। तो बस इस तरह से जो हमने जहाँ से ये कट लगाया है, यहाँ से आप बाती को उस जो हमारी दीपक की वो होती है उसमें डाल दीजिए। तो अभी तो मैं डाल नहीं रही हूँ इसको, तो इसलिए इसमें हल्की सी मैं छोटी सी गठान लगा दूँगी जिससे कि ये खुल ना जाए। तो कितनी प्यारी बाती और कितनी जल्दी बनकर हमारी तैयार हो गई है। तो मैंने यहाँ पर इसे गठान लगाकर छोड़ दिया है।
और जब भी मुझे डालना होगा तो मैं इस गठान को खोल लूँगी। तो आई होप आपको मेरी ये टिप अच्छी लगी होगी। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की ओर। नेक्स्ट टिप जो है ना मेरी, वो भी दीपक की बाती के लिए लेकर है। तो जो लंबी दीपक की बाती होती है ना, वो बनाएँगे आज हम। और उसके लिए हमें सबसे पहले चीज़ चाहिए कॉटन। बिना कॉटन के तो कोई बाती बनने वाली है नहीं। और जो हमें लंबी और गोल बाती होती हैं वो तो कलावे से भी नहीं बनती हैं, जो हमारे छोटे छोटे दीपक के लिए होती हैं, क्योंकि उसमें हम इतने पास पास ऐंठे लगाएँगे तो उनमें टाइम बहुत वेस्ट होगा हमारा। तो मैं आज आपको रुई की मदद से बहुत ही ईजिली लंबी बाती बनाना चाहूँ सिखाऊँगी। और हमें साथ ही साथ चाहिए जिस पे हम रोटी बनाते हैं वो चकला। अगर आपका चकला बिल्कुल चिकना है ना लकड़ी वाला, तो उसे आप उल्टा कर लीजिए, क्योंकि जो उल्टी साइड होती है ना वो बिल्कुल चिकनी नहीं होती है। जितने भी चकले होते हैं उनकी जो उल्टी साइड है वो बिल्कुल चिकनी नहीं होती, हल्की सी दरदरी रहती है। तो बस हमें वही चीज़ चाहिए बाती बनाने के लिए। तो मैंने चकले को अपने को उल्टा कर लिया है। बहुत से लोग बोलते हैं पाटे पे बना लीजिए या फिर बाथरूम वाला जो स्टूल होता है उस पर बना लीजिए। भाई पूजा के लिए बाती चाहिए, ऐसी चीज़ों पे तो बना नहीं सकते हम, तो इसीलिए हम बनाएंगे चकले पे। और तीसरी चीज़ चाहिए मुझे अगरबत्ती। अगरबत्ती जो होती है ना, उसकी मदद से आज हम बहुत सारी बातियाँ बनाएंगे। बस हमें तीन चीज़ों की ज़रूरत है, पाटा, अगरबत्ती और रुई। और सबसे पहले हम जो ये अगरबत्ती है ना, इसके ऊपर जो मसाला लगा हुआ है, इस मसाले को छुड़ा देंगे। उसके बाद किस तरह से हम बातियाँ बनाएंगे, एक इतनी इजी टिक बताऊंगी आपको, जिससे ना आप अकेले ही किसी की बिना हेल्प लिए बहुत ईजिली ढेरों बातियाँ बना लेंगे। तो मैंने ना यहाँ पर इसका मसाला हटा दिया है। अब मसाला हटाने के बाद जितनी भी हमारी ये रुई है ना लंबी लंबी, इसी को हम बहुत पतली पतली लेयर में खोल लेंगे। अगर हम ऐसे तोड़ तोड़ के बनाएंगे ना तो बहुत टाइम वेस्ट होता है, और अगर दो चार जन होते हैं साथ में तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आप अकेले हैं तो बस ऐसे लेयर खोल लीजिए पतली पतली। और उसके बाद ना इसे अच्छे से बिछा लीजिए और फिर कैंची की मदद से बहुत आसानी से इसके छोटे छोटे पतले पतले टुकड़े कर लीजिए। क्योंकि अगर आप हर बार अलग टुकड़ा तोड़ेंगे, हर बार अलग तोड़ेंगे तोड़ेंगे ना, तो आपका बहुत टाइम वेस्ट होता है। तो आप पहले इकट्ठा ना खूब सारे टुकड़े काट के रख लीजिए, बहुत आराम से कट कट के छोटे छोटे टुकड़े हो जाते हैं। जितनी लंबी आपको बाती बनानी है उतने ही लंबे आप इसके टुकड़े कर लीजिए। तो कोई कोई बाती हमें लंबी चाहिए, क्योंकि कुछ दीपक हमें बड़े जलाने होते हैं और कुछ हमें छोटे जलाने होते हैं। तो आप अपनी जैसी आपकी ज़रूरत हो उस हिसाब से रुई के टुकड़े तैयार कर लीजिए ऐसे काट काट कर। और अगर आपके साथ कोई हेल्प वाला है तो बहुत ही अच्छी बात है, फिर तो आप फटाफट से बहुत सारी बातियाँ बना लेंगे। तो मैं यहाँ छोटे दीपकों के लिए बाती बनाने वाली हूँ, तो मैं इतने बड़े-बड़े टुकड़े ही सारे तैयार करूँगी। अगर आपको कैंची से लगता है कि आपको कैंची में टाइम लग रहा है तो आप हाथों से भी अलग कर करके तोड़ सकते हैं। बस ये होता है कि कैंची से ना ईजिली एकदम इक्वल शेप हो जाती है।
तो मैंने यहाँ पर इस तरह से खूब सारे टुकड़े बनाकर तैयार कर लिए हैं और अब जो बाकी बचा है इसका मैं आपको हाथ से तोड़कर बता रही हूँ। तो ऐसे आप चाहें तो हाथ से भी तोड़ सकते हैं, जैसे आपको सुविधा लगे आप वैसे कर लीजिए। वैसे तो दीपक की बाती बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन बाती तो सभी बनाते हैं, लेकिन ऐसा होता है ना किसी किसी को ये ना अच्छे से फिट नहीं बैठती है बाती, कोई बाती छोटी हो जाती है, कोई बाती मोटी हो जाती है। तो इस तरह से जब हम बता बनाएंगे ना तो ना तो आपकी बाती कोई छोटी होने वाली है और ना ही कोई मोटी होने वाली है। तो बस यहाँ पर मुझे जितनी बड़ी बाती लेनी थी ना उतनी मैं कॉटन को इस चकले पर इस तरह से रख लूँगी। और उसके बाद हमारी जो ये सींक है ना इसको मैं बिल्कुल स्टार्टिंग में रखेंगे और उसके बाद अपनी उंगलियों की मदद से इस तरह से इन्हें दबाएंगे और आगे की तरफ इन्हें धकेल देंगे। बस देखिए कितने बढ़िया तरीके से हो गई। एक बार हमने राउंड लगाया है और बस दो बार लगाया। इसके बाद हमारी बाती हो गई तैयार। इसके बाद हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। और इस तरह से बीच में से आप पकड़िए, स्टार्टिंग में से या लास्ट में से नहीं पकड़ना है, बीच में से पकड़ के आप इसे निकालिए, बहुत आराम से आपकी बाती निकल आती है। तो है ना बढ़िया टिप। वैसे अगर आप अपने हाथों से बनाएंगे ना तो बहुत ज़्यादा तो टाइम लगता है और हाथों में भी दर्द होने लगता है। तो बस इस तरह से आपको एक बार घुमाया और दो बार घुमाया, बस इतना काफ़ी है। और इसी से आपकी बाती एक बार में फटाफट से बनकर तैयार हो जाती है। तो इसी तरह से मैं अपनी सारी ढेरों बातियाँ 10 मिनट में हम करीबन 100 से 200 बातियाँ आराम से बना लेते हैं। कोई झंझट नहीं लगता, कोई टाइम नहीं लगता। इस तरह से आप भी अपने घर के लिए खूब सारी बाती बनाकर तैयार कर सकते हैं। और इस तरह से ना धकेलने में अगर आपको लग रहा है आपका हाथ स्लिप हो रहा है तो आप ना थोड़ा सा अपने हाथों के लिए, जैसे हमने कॉटन बिछाई उसके बाद जब हम सींक रखते हैं उससे पहले हल्का सा आप अपने हाथों की उंगलियों पे ज़रा सा घी लगा लीजिए। बस इसको उंगलियों पर ही लगाना, ज़्यादा आगे तक नहीं। और उसी उंगलियों की मदद से आप इसे धकेलिए, बहुत बढ़िया तरीके से और टाइट एकदम बत्ती बनकर तैयार हो जाएगी। वैसे भी सर्दियां आ रही हैं तो सर्दियों में तो अगर घी लगा लेना हम तो बहुत ही बढ़िया रहता है सारी बातियों पे। तो इस तरह से ज़रा सा जब भी आपको लगे कि आपका हाथ काम नहीं कर रहा है, अच्छे से फिसल रहा है, तो आप हल्का सा घी लगा लीजिए अपने हाथों पर और उसके बाद धकेलिए तो आपकी बातियाँ बहुत ही अच्छी बनेंगी। तो इस तरह से मैंने तो बहुत सारी अपने त्यौहार के लिए बातियाँ बना ली हैं, आप लोग भी बनाइए और उसके बाद मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये टिप कैसी लगी। अभी ये मेरी आपकी फ़र्स्ट टिप है, मैं आपको सेकंड टिप और बताने वाली हूँ रुई की बातियों को लेकर। तो देखिए मैंने कितनी सारी बातियाँ मिनटों में बना ली हैं। अभी मुझको ज़्यादा टाइम तो हुआ नहीं था, हमने कम से कम सौ बातियाँ बनाकर तैयार कर ली हैं पाँच से छः मिनट में। देखिए ढेरों बातियाँ बन गई और इतनी अच्छी, इतनी टाइट बातियाँ हैं कि आप इन्हें कहीं पर भी कैसे भी रखिए ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। और इस तरह से इतनी आसानी से जब हमारी बातियाँ बन जाएँ तो हमें मोमबत्ती वगैरह जलाने की क्या ज़रूरत है। आप दीपक जलाइए और वैसे भी दिवाली तो दीपक का त्यौहार है। तो देखिए मेरी ये ढेरों बातियाँ बन गई लंबी वाली।
अब मैं आपको एक टिप बताऊंगी जिससे ना आप गोल बातियाँ ढेरों बना लेंगे। और बाती देखिए इतनी टाइट है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ढीली पीली सी है तो मतलब ख़राब लगेगी या फिर ख़राब हो जाएगी, बिल्कुल नहीं होगी। तो मैं अब आपको गोल बातियों की टिप बताने वाली हूँ। तो उसके लिए भी मैंने यहाँ पर कॉटन ले ली है और कॉटन के साथ साथ लिया है घी। घी में हल्का सा कपूर मिला लिया है मैंने, क्योंकि सर्दियाँ आ रही हैं ना, तो सर्दी में घी और कपूर की बाती ना बहुत आसानी से जल जाती है। और इससे ना जब हम कपूर और घी की मदद से बाती बनाते हैं ना, वो बाती जो होती है एकदम टाइट रहती है, बिल्कुल भी मतलब ऐसी नहीं होगी लुढ़कने वाली जो बाती होती है वो नहीं होती है, क्योंकि घी सर्दियों में जम जाता है इस तरह से। और बस ज़रा सा उंगलियों पे लगाया घी और गोल गोल रुई को करके ऊपर को उठा के ज़रा सा कर दीजिए आप, एक दो बार राउंड करिए और आपकी एकदम बढ़िया परफेक्ट बाती बनकर तैयार हो जाएगी। तो बस हमें नीचे से गोल हिस्सा पकड़ना है और ऊपर से उसकी टोन को ज़रा सा पकड़ के और घी से, घी की मदद से और हमें उस रुई में ऐंठे लगा देने हैं। और एक ही ऐंठे में ना आपकी बाती बन जाती है। तो कितनी आसानी से आप अपने घर में ढेरों बातियाँ बनाकर रख सकते हैं। और जब भी आपके पास फ्री टाइम हो तभी आप बाती खूब सारी बनाकर रख लीजिए। लेकिन उस समय एक चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखनी चाहिए, क्योंकि ये जो बातियाँ बना रहे हैं हम, ये हम पूजा के लिए बना रहे हैं। तो आप ध्यान रखिए कि आप उस समय एकदम शुद्ध होने चाहिए, आपका मुंह वगैरह हाथ झूठे नहीं होने चाहिए। नहाने धोने के तुरंत बाद आप अपने घर के लिए पूजा के लिए बाती बना लीजिए। वैसे भी सर्दियां आ रही हैं, धूप में बैठकर आप ढेरों बातियां बनाकर रख सकते हैं महीनों के लिए। तो देखिए कितनी बढ़िया एकदम परफेक्ट बाती बनी है ना, कितनी, और घी की वजह से ना एकदम स्ट्रॉन्ग सी हो जाती है उसकी जो ऊपर की दीपक की बाती होती है, और वो एकदम टाइट हो जाती है। तो इसी तरह से मैं खूब सारी ढेरों बातियाँ बनाकर इकट्ठी करके रख लेती हूँ करीबन महीने दो महीने के लिए, क्योंकि जब भी हमें लगता है कि कभी-कभी जल्दी रहती है, बच्चे भी पूजा करके जा रहे हैं, हस्बैंड भी पूजा करके जा रहे हैं, लेकिन उन लोगों को बातियाँ बनाना तो आता नहीं है, और अगर बाती बनी बनाई रखी रहती हैं तो वो झटपट से पूजा करके चले जाते हैं। तो देखिए किस तरह से मैंने बढ़िया गोल गोल बातियाँ बनाकर तैयार कर ली हैं और लंबी वाली बातियाँ भी बनाकर तैयार कर ली हैं, और अखंड ज्योति की भी मैंने आपको टिप बता दी है। तो आई होप आपको मेरी तीनों टिप अच्छी लगी होंगी। अगर टिप अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही साथ अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी ज़रूर से शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी हेल्प मिल सके और वो भी इस टिप से अपनी दिवाली के लिए ढेरों बातियाँ मिनटों में बना पाएँ। तो चलिए मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही अमेजिंग टिप्स और ट्रिक्स के साथ। Bye bye.